ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन परब मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य की श्रृंखला में हम देख रहे हैं अलग-अलग प्रकार के स्वास्थ्य, जिसमें शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वास्थ्य हमने देखा। आज हम बहुत महत्वपूर्ण स्वास्थ्य देखने वाले हैं, जिसका नाम है भावनिक स्वास्थ्य या इमोशनल हेल्थ। कई लोग इसको मानसिक स्वास्थ्य के अंदर लेते हैं, कई लोग इसको अलग रूप में लेना चाहते हैं और ये है भी उतना ज़रूरी। भावनाएँ या जिसको अंग्रेज़ी में इमोशंस कहते हैं, इमोशंस को हम कहते हैं एनर्जी इन मोशन, या संस्कृत में इसको आवेग और संवेग कहा गया, क्योंकि ये वेग में आता है, स्पीड में आता है और ये बुद्धि का हरण कर सकता है। भावनाओं को मनोवैज्ञानिक प्रमुख छह कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं और कुछ लोग इसको दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, या तो डर की भावना या प्यार की भावना, माना फियर एंड लव, ये बेसिक दो इमोशंस या भावनाएँ हैं। और कुछ लोग इसको छह कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, उसमें खुशी की भावना और उदासी की भावना, माना हैप्पीनेस एंड सैडनेस, एक है एंगर और एक है फियर, माना क्रोध है या डर की भावना है, और एक है सरप्राइज माना आश्चर्य, और एक है डिस्गस्टिंग माना डिस्गस्ट माना घृणा। ये छह प्रमुख भावनाएँ हैं और बाकी सब इसके शेड्स हैं। अगर हर एक भावना की गहराई में जाए तो काफ़ी समय लग सकता है, लेकिन एक कंसेप्ट नाइन्टीज़ में जो आया बहुत इम्पोर्टेंट आया। पहले हम समझते थे कि जिनका आईक्यू अच्छा है, माना जो पढ़ाई में काफ़ी अच्छे हैं, टॉपर्स है, वो जीवन में सक्सेसफुल होते हैं, सफल होते हैं। लेकिन बाद में हमको पता चला कि आप पढ़ाई में अच्छे हैं, लेकिन अगर आपकी भावनाओं के ऊपर आपका नियंत्रण नहीं है तो आप जीवन में फेल्योर में जा सकते हैं। तो जो स्टडीज़ हुए उसमें पता चला कि आईक्यू माना आपकी बुद्धिमत्ता केवल 20% सफलता के लिए इम्पॉर्टेंट है, लेकिन 80% सफलता जो आती है वो भावनिक बुद्धिमत्ता से आती है, माना इमोशनल इंटेलिजेंस। अभी इमोशनल इंटेलिजेंस या भावनिक बुद्धिमत्ता में क्या-क्या आता है, तो उसमें तीन चार बातें बहुत ज़रूरी है। एक, इसको कहा गया सेल्फ अवेयरनेस, माना खुद के प्रति सजग रहना, अपनी भावनाओं को पहचानना, दूसरों की भावनाओं को पहचानना, intra and interpersonal emotions, relationships. तीसरी बात कि भावनाओं को अच्छी तरह से व्यक्त कर पाना, emotional expression. And fourth, emotional regulation, माना भावनाओं को नियंत्रण में रखना। मनुष्य और मशीन में एक ही फ़र्क है कि मशीन में भावनाएं नहीं होती है, मशीन मशीन होती है, पर मनुष्य में भावनाएँ होती है और भावनाएँ हमारे जीवन को सुंदर बनाती है। सिर्फ ये भावनाएँ हमारे नियंत्रण में होनी चाहिए। तो इमोशनली हेल्दी व्यक्ति उसको कहा गया है, भावनिक रूप से स्वस्थ वो है जो अपनी भावनाओं को जानता है कि उसके अंदर अभी क्रोध की भावना है, उदासी की भावना है, या फिर उसके अंदर <clears throat> खुशी की भावना है या डर की भावना है। तो अपनी भावनाओं को पहचानना, अंग्रेजी में कहते हैं if you can name it you can tame it. माना अगर अपनी भावनाओं को आप यथार्थ नाम दे, इमोशनल आइडेंटिफिकेशन, तो आप उसको नियंत्रण में रख सकते हैं। तो अपनी भावनाओं को, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको क्रोध की भावना है तो आप कह सकते हैं कि मुझे गुस्सा आ रहा है और मुझे अभी अच्छा नहीं लग रहा है, आपका बिहेवियर से मैं डिस्टर्ब हूँ। ये आपने अपने क्रोध की भावनाओं को पहचाना और व्यक्त किया। होता क्या है, जिसका भावनिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं है वो इन भावनाओं में बह जाते हैं। हम इसको अंग्रेजी में कहते हैं इमोशनल हाईजैक। ज़्यादातर गलतियां होने का कारण है भावनाओं में बह जाना। बहुत सारे जेल में जिनको सज़ा हुई है, जिन्होंने दूसरे व्यक्ति का खून किया गया, उनको पूछा गया कि आपने ऐसा क्यों किया, आप तो पढ़े लिखे हैं। तब सभी ने एक ही जवाब दिया कि सर हम अच्छे घर से, हमारे संस्कार अच्छे हैं, परंतु उस क्षण में मेरा खुद के ऊपर का नियंत्रण चला गया और उस क्रोध की भावना में मैंने एक कर्म किया। जब तक मैं होश में आया तब तक ये कर्म हो चुका था। तो वन मोमेंट के लिए आपका नियंत्रण चला जा गया तो आप जेल में जा सकते हैं। इसलिए भावनाएं इसको नियंत्रण में रखना बहुत ज़रूरी है। और जो व्यक्ति अपने भावनाओं को अच्छी तरह से नियंत्रण में रखता है वो जीवन में सफल होता है। ऐसे कहते हैं कि क्रोध में बड़ा डिसीजन नहीं लेना चाहिए और खुशी में प्रॉमिस नहीं करना चाहिए, कि दोनों तरफ आप गलतियां करने के चांसेस है। हॉल टेक्निक को यूज़ करना चाहिए। हम एंगर के लिए कहते हैं, जब भी आप hungry, angry, lonely and tired है, माना आप भूखे हैं, क्रोध में है, अकेले हैं और थके हुए हैं, बड़े डिसीजन नहीं लेना, पोस्टपोन करना। तो भावनाओं को अच्छी तरह से समझना है, उनको व्यक्त भी अच्छी तरह से करना है, उनको नियंत्रण में रखेंगे तो आप अपने भावनिक स्वास्थ्य को अच्छा रखेंगे। भावनिक स्वास्थ्य अगर अच्छा है तो आपके रिश्ते भी अच्छे हैं। इसमें एम्पथी या सहानुभूति, संवेदना आती है, रेजिलियंस कोशंट भी आता है। तो ये सब बहुत बड़ा विषय है। आज हम यहाँ पर ही रुकेंगे कि अपनी भावनाओं को पहचान के उसको अच्छे शब्दों में व्यक्त करेंगे तो हमारा भावनिक स्वास्थ्य अच्छा रह सकता है। अच्छा, ओम शांति।